हेलो, Aadya mom vlog में आप लोगों का स्वागत है। आज हम सोयाबीन की सब्जी बनाएंगे एकदम अलग तरीके से। क्या-क्या सामग्री चाहिए चलो हम बता दे रहे हैं आप लोगों को। सोयाबीन लिया है मैंने, बेसन है, दो प्याज है, मीडियम साइज के तीन टमाटर है, लहसुन की कुछ कलियां हैं, हरी मिर्च है। चलिए अब गैस पे दिखाते हैं। मैंने गैस पे एक बर्तन को चढ़ा दिया है, उसमें पानी ले लिया है, नमक को भी डाला है और वो जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो उसमें सोयाबीन की बड़ियों को डाल देंगे और बड़ियों को उबाल आने तक उसमें पकाएंगे ताकि बड़ियाँ अच्छे से फूल जाएं। और देखिए बड़ियाँ कैसे फूल रही हैं, जितना पानी गर्म होगा बड़ी उतनी ही फूल जाती है। और इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, आज तक कोई खाया नहीं होगा शायद। अब देखिए मैंने चॉपर को ले लिया है, उसमें प्याज को चॉप करने के लिए। प्याज को छोटे-छोटे टुकड़े में काट करके चॉप कर लेंगे चॉपर में। अब मेरी प्याज चॉपर में चॉप हो गई है। देखिए इतनी छोटी-छोटी ठीक है, इससे ज़्यादा छोटी नहीं होनी चाहिए। और चॉप करके ही प्याज को डालना चाहिए ज़्यादातर चीज़ों में। और इधर मेरी बड़ियाँ भी ठंडी हो गई हैं, अब इनका पानी अच्छे से निचोड़ लेंगे। निचोड़ करके सारी बड़ियों को अलग एक जगह रख लेंगे। ऐसे दबाना है ताकि बड़ियाँ टूटे ना, हल्के हाथ से दबाना है और पानी इसका सारा निचोड़ देना है। चलिए बड़ी भी मेरी तैयार हो गई। अब आगे का प्रोसेस देखिए। मैंने बेसन को एक बड़े से बाउल में ले लिया है, उसमें हल्दी डाला है, थोड़ा सा गर्म मसाला डाला है और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इस बात का लास्ट तक ध्यान। और इसमें अजवाइन भी क्रश करके डाल दिया है। और इसको थोड़े-थोड़े पानी से इसका एक मोटा सा घोल बनाएंगे। घोल एकदम पतला नहीं होना चाहिए, घोल मोटा हो तभी सही रहेगा। और देखिए मैं कैसे कैसे बना रही हूँ, उसी तरह घोल को बनाना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए हमारा घोल हो गया है बनके तैयार। अब इसमें जो बढ़िया हमने निचोड़ करके रखी है उस उन सबको इसमें मिला लेंगे अच्छे से। अच्छे से इसको मिला करके रख देंगे एक जगह, पूरा घुमाते हुए अच्छे से पूरा मिला लेंगे ताकि पूरी बड़ियों में बेसन आ अच्छे से लग जाए और तलने में कोई दिक्कत ना हो।
देखिए अब इसको दो मिनट के लिए रख देंगे साइड में और गैस पे पैन चढ़ाएँगे, तेल गरम करेंगे। गैस पर पैन को चढ़ा दिया है, तेल भी गरम हो गया, उसमें एक एक बड़ी निकाल करके फ्राई करेंगे पूरा डाल के। पूरे तेल में बड़ियों को अच्छे से तोड़ देंगे। बड़ियों को फ्राई करेंगे। एक तरफ की जब सिक जाए तभी उसको पलटना है, चम्मच की सहायता से या किसी मतलब और चीज़ की सहायता से, चिमटे से, किसी भी चीज़ से इसको आप आराम से पलट सकते हैं। और पलटने के बाद एक तरफ से दूसरी तरफ हो जाए, फिर किसी चीज़ से। देखिए बड़ी हमारी हो गई है तैयार, इसको अच्छे से निकाल लेंगे। चलिए अब इसका मसाला तैयार कर लें। मसाले के लिए मैंने गरम मसाला लिया है, हल्दी लिया है और धनिया पाउडर है, सब्जी मसाला है, कश्मीरी लाल मिर्च भी लिया है। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। और इन सब मसालों को थोड़ा सा पानी डाल के पहले ही भिगो के रख देंगे। कढ़ाई को चढ़ा दिया है गैस पे, इसमें जीरे से लौंग और काली मिर्च का तड़का दे देंगे। जब जीरा और काली मिर्च सब चटक जाएगा तो इसमें प्याज को डाल देंगे, जो चॉप करके रखा था मैंने। और प्याज को चलाते हुए ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे। प्याज अच्छे से भुन जाएगी तभी इसमें फिर लहसुन की कलियाँ जिसको मैंने कूट करके रखा था खलबट्टे में, इसको भी उसमें मिला लेंगे। और देखिए प्याज कैसे ब्राउन हो रही है, एकदम अच्छे से दिख रही है। इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। देखिए प्याज प्याज एकदम ब्राउन हो गई है। अब उसमें टमाटर का पेस्ट बना के रखा था मैंने, उसको डाल दिया है। और थोड़ी देर तक टमाटर को भी पका लेंगे, इन सबको पेस्ट को सारे पका लेंगे। ये सब जब अच्छे से पक जाएंगे उसके बाद इसमें मसाला डालेंगे। और इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इस बात का ध्यान रखते रहेंगे कि हर चीज़ में नमक ऐड हो तो उसी हिसाब से डालें, नमक ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वो देखिए मेरा टमाटर भुन गया है। अब इसमें मैंने मसाले को भी ऐड कर दिया है। अच्छे से चलाते हुए मसाले को भून लेंगे तेल छोड़ने तक।
और देखिए मेरा मसाला भी भुन के हो गया है तैयार। देखिए किनारे से भी बीच में से हर जगह से तेल छोड़ दिया है। तेल छोड़ने, छोड़ दिया है, उसके बाद इसको अच्छे से चला लेंगे, फिर इसमें पानी ऐड कर देंगे। आप आवश्यकता अनुसार पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करें, क्योंकि बढ़िया डालने के बाद फिर वो पानी सोखती है। और देखिए मेरा मसाला पानी डालने के बाद पक के एकदम तैयार हो गया है, उबाल आ गया है इसमें। अब इसमें सोयाबीन की बड़ियों को जो तल के रखा था, सबको उसमें मिला लेंगे अच्छे से। सारी बड़ियाँ जब मिल जाएगी, इसको चला चला करके थोड़ी देर के लिए ढक के दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। दो से तीन मिनट ही पकाएँगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। ज़्यादा पकाने का मतलब फिर ये गल जाएगी एक दूसरे में, मिल के एकदम मिक्स हो जाएगी। दो से तीन मिनट पका लेंगे। इसके बाद देखिए सारी बढ़िया एकदम फूल के तैयार हो गई है और सब्ज़ी हमारी बन के हो गई है तैयार। ये जितने देर तक रखे ठंडी होगी उतनी गाढ़ी होती जाती है। बढ़िया इसको सोख लेती हैं। और मैंने देखिए सूखी हुई धनिया डाल दिया है। ये आजकल लॉकडाउन हो तो धनिया वनिया नहीं मिल रही है ना। मैंने पहले से ही सुखा करके धनिया रख लिया था और उसको डाल लिया है। देखिए मैंने सब्जी को सर्व कर दिया है। सब्जी कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही टेस्टी बनती है, एकदम लाजवाब सब्जी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। नमस्कार।